बिग बॉस सीजन 14 से जुड़ी बड़ी खबा निकल कर सामने आ रही हैं एक बार फिर सवाल उठा सलमान खान के होस्टिंग पर किसने सवाल उठाया तो हम आपको बता देना चाहते हैं कि आज के वीकेंड के वार के एपिसोड में सलमान खान के सामने दो गेस्ट आएंगे और साती साथ उनी में से एक होंगी सरगुन महता जो की जाना पहर जाना टेलिवीशन इंडस्टि का नाम है और साथी साथ वो आकर घरवालों को एककारे देने वाली है फरेब का लड़ू जी हाँ जहाँ पर सदस्यों को आना होगा और दूसरे सदस्यों को फरेब का लड़ू जो है वो खिलाना होगा और साथी साथ हम आपको बता देना चाहते हैं कि इसी दोरान जो है अर्शी खान और साथी साथ अरशी खान कुछ ऐसी हरकत कर देती है जिस वज़े से रुबिना दिलाय का रियक्शन निकलता है और रुबिना दिलाय की रियक्शन पर सलमान खर भड़क जाते हैं। दरसल में अर्शी खान जो है कैमरा को चुपाने वाले को लेकर एक मुद्दा बनाती है जो कि विकाज गुपता के द्वारा चुपाया जाता है लेकिन रूबिना का नाम वहाँ पर खसीरती है और इस बादरे में कहते हुए फरेब का जो लड़ू है वो खिला रही होती है र रूबिना दिलायक को लेकिन रूबिना दिलायक वो जो लड़ू है उसको थूप देती है क्योंकि काफी forcefully से अर्शी खान ने खिलाया हुआ होता है और काफी जूटा आरोप लगाने की कोशिश कर रहे थी और इसके बाद जो है सलमान खान के तरब से reaction ये निकल कर सामने आता है सलमान खान ये बोलते हैं कि आप जो हो आप इस तरह से अपमान करोगे मुझे यकीन नहीं होता और साथी साथ इसी वज़े से सलमान खान जो है सवालों के घेरे में हैं इसी वज़े से सलमान खान के होस्टिंग पर सवाल उठाया जा रहा है क्यों उठाया जा रहा ह तो इसलिए उठाया जा रहा है, रूबिना दिलायक का जवाब दे, तो कैसे जवाब दे, रूबिना दिलायक किसी को मार नहीं सकती, किसी को थपड नहीं जार सकती, जो की थपड जणने के कई सारे सदस्य हकदार हैं, लेकिन उनको थपड नहीं मार सकती, उन्हें तो सिर्फ पर सिर्फ अपनी शब्दों से ही वार कर सकती है ना और रूबिना दिलाइक भी वैसा ही कर रहे थी और जब अर्शी खान पोर्ष फुली उन्हें लड्डू खिलाने की कोशिश कर रही थी तब रूबिना दिलाइक के तरफ से कैसा रियाक्शन निकल कर सामने आगा रूबिन की साथ कैसा आदमी है जो की एक एक औरत और साती साथ एक सदस्य की पीछे बुरी तरह से पढ़ गया है वैल दोस्तों यही बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही थी सोचा हम आप सब भी दरिश्कों के साथ शेयर कर लें अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीड करें लाइक करें चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भूलें